बहुत बहुत धन्यबाद, बहुत बहुत शुक्रिया, सबसे पहले इंडिया गठवंदन के सभी बिष्ट नेताओं का सीनियर नेतागन का मैं बहुत तहदिल से धन्यबाद करता हूँ कि आज उनों ने अर्विन केजरिवाल जी के जेल में डालने के विरोध में यहां आके हमारा होसला बढ़ाया एक बार मैं तालिया चाहूँगा आपकी तरब से भी मैं कोई स्पीच नहीं देने वाला हूँ मैं बहुत जुनियर हूँ बहुत ही सीनियर लोग बैठे हैं लेकिन इतना मैं कहूंगा के लोग तंतर खत्रे में है देश का लोग तंतर खत्रे में है इनको ये लगता है कि ऐसे हम चला लेंगे डंडे से चला लेंगे ये देश किसी के बाप की जगीर नहीं है ये एक सो चालीस करोड लोगों का देश है ये आजादी ये आजादी हमें शहीद आजम भगर सिंग राजगुरू सुखदेब मदनलाल धींगरा करतार सिंग सराबा चंदर शेकरा या जैसे हयारों योदाओं ने अपनी जवानी में अपनी जवानी में गले में फांसी के रस से लटका के ये आजादी हमें दिया है ये इनके किसी पापदादे की जगीर नहीं है क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्र तक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी अउकात में रहें कि समझते क्या है अर्विर केद्रीबाल को अंदर कर दो हेमन सुरेन को अंदर कर दो इसके घर एडी पेज दो इसके अगर इसकी MP शिप कैंसल कर दो इसका घर छीन लो अरे मालिक तुम हो इन घरों के मालिक तुम हो इन घरों की मालिक 140 कुरोड जनता है कोई पता नहीं किस घर में लोगों ने किस को पहुँचाना है ये गलत फहमी में हैं हकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है यूँ कहने को तो मुर्गे के सर पे वी ताज होता है आज सुनीता जी आज कलपना जी बैठे हैं सोनिया जी बैठे हैं मैं नमशकार करता हूँ नमन करता हूँ कि इन्होंने इतने दुख जहले इन्होंने किया-क्या नहीं देखा अपनी जिंदगी में आंदियां, तुफान, जहले लेकिन फिर भी इतने होसले वाले बेठे हैं और आपके साथ आपका प्यार जो है सबसे बड़ी आकसीजन हो आपका प्यार है ये तालिया ये तालिया किसी को ऐसे ती मिलती, किसी को धिहाड़ी दे के मोधी मोधी करवाना बहुत हीजी है. यद्ज़ कोई दिल से बोलता है न, वह बात असर रखती है, झब दिल से बोलता है, ये धेश के टुकुड़े टुकुरे करना चाहते हैं जैसे राहूल जी कह रहे हैं वहां लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये, कौम को कबीलों में मत बांटिये, एक बहता दर्या है मेरा भारत देश, इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये। एक व्यक्ति नहीं है, अर्विन के दिवाज एक सोच का नाम है, इंडिया गर्जोड एकठे हैं, सब कठे हैं, आज सबी के मेरे ख्याल में कहीं हो का तो कैमरे भी का अपने लगे होंगे, ये कठे कैसे बैठ गए, ये चाहते नहीं हम कठे बैठे, कभी ये इदर से, कभी जितने मर्जी कठे कर लो, पैसे, हीरे, मोती, मगर ख्याल इतना रहे, कफन पे जेब नहीं होती, कोई पैसा साथ नहीं जाएगा, लूट लो देश को कितना लूटना है, गरीबों की बद्वाएं ना लो, हर बात पर जूट चल रहा है, हर बात पर जूमला चल रहा है, जुमले बनाने वाली फैक्ट्रियां चल रही हैं अभी आने वाले दिनों में आपके पास नए नए जुमले आएंगे यकीन मत करना मैंने तो पार्लिमेंट में बोल दिया था मैंने का जी पंद्रां लाग की रकम लिखता हूं तो कलम रुक जाती है 15 लाग की रकम लिखता तो कलम रुक जाती है, काले धन के बारे में सोचता हूँ, तो स्याही सूक जाती है, हर बात ही जुमला निकली, मोदी जी, अब तो ये भी शक है, क्या चाये बनानी आती है? मुझे लगता चाये भी नहीं बनानी आती होगी, जिस किसम का जूट चल रहा है, दोनों हाथ उपर खड़े करके, दो नारे लगा दीजिए, इनकलार, इनकलार, भारत मता की, वंदे, बोले सोने हार, बहुत धन्यवाद, बहुत भुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद,